इन दिनों मैं देख रहा हूँ कि colour politics, name change politics और जैसा कि अभी मनीष जी ने बड़ी अच्छी बात कही कि उधर दोनों तरफ से कट्टर चलेगा। आप क्या मानते हैं कि आने वाले वक्त में यूपी की पॉलिटिकल सिनेरियो कैसा रहेगा?
ब्रजेश जी, ये जो टोपी है और जो रंग है, ये हर पार्टी ने समय समय पर अलग अलग रंग और पार्ट अपना अपनाया है और टोपी उनकी रही है। इसमें एक गौरवशाली इतिहास टोपी का भी रहा है, चाहे आज़ादी के आंदोलन के समय हो, आज़ादी के बाद के समय जो हमारे नेता पहनते थे, और विभिन्न राजनीतिक दलों की जो अपनी टोपी है और अपना उनका रंग है। लेकिन भारत में टोपी भारतीय परिधान का एक अहम हिस्सा है और सफ़ेद टोपी आज़ादी के समय से गांधी नेहरू से लेके इस देश के बड़े बड़े नेता हमेशा पहनते आए हैं। उनकी टोपी सफ़ेद होती थी। सपा ने लाल टोपी बनवाई, चुनाव में भाजपा वाले भगवा टोपी पहनते हैं और टोपी के साथ अब गमछा भी अलग अलग पार्टियों का रंग का प्रतीक है। मायावती के लोग नीला गमछा पहनते हैं, ओम प्रकाश राजभर के लोग पीला गमछा पहनते हैं, लोकदल के लोग हरा गमछा पहनते हैं और भाजपा के लोग भगवा गमछा पहनते हैं। तो टोपी और गमछा दोनों अपने आप में एक पहचान बना हुआ है। ओम प्रकाश राजभर ने जब मंत्रिमंडल में वो शामिल हुए तो उन्होंने कहा था कि अब पीला गमछा ही थाने पर ओम प्रकाश राजभर की पहचान है, पीला गमछा पहन के जाओगे अपने आप थानेदार सैल्यूट मारेगा। और इसको लोग देख भी रहे हैं। ब्रजेश जी, हमारे देश में टोपी पहनना कोई बुरी बात नहीं मानी गई, टोपी पहनाना बुरी बात मानी गई है और जो पहनाता है वो फराडिया कहलाता है। तो ये इसको थोड़ा से देखना और समझने वाली बात है।
हाँ, टोपी पहनाना तो हमारे यहाँ थोड़ा गलत संदर्भ में लिया जाता है। सही कह रहे हो।
हाँ, वही चीज है। देखिए, हम लोगों को नहीं बदल सकते, लेकिन हम उनके साथ अपने रिश्तों को जरूर बदल सकते हैं।
हम्म।
और कहा गया है कि जहां पर रहने में तकलीफ हो वो जगह बदल देनी चाहिए। सबसे ज्यादा रंग बदलने में तो नेता माहिर हैं, हर चुनाव में ये पार्टी बदल देते हैं और एक दूसरे को जिसको कोसते हैं आजकल उसी को गले लगाते हैं। और जिस रंग को आज ये खराब कह रहे हैं, जिस टोपी को, उसी टोपी को फिर वो वहां से आए हुए लोगों का महिमा मंडन भी होता है। तो ये कौन सा ऐसा भाई स्नान है और ऐसा नहर में नहा के पवित्र होके निकलते हैं कि वो कल तक तो खिलाफ पार्टी में थे तो बुरे थे, हमारे साथ आ जाएं तो साफ सुथरे हो गए, उजले हो गए।
हम्म।
तो ये बड़ी एक समस्या है। वैसे इस देश में मुंबई, बम्बई का नाम बदल के मुंबई हुआ, कलकत्ता का नाम बदल के कोलकाता हुआ, तमाम सारे हर सरकारों में रेलवे स्टेशनों के नाम बदले गए।
हम्म।
लखनऊ में अंबेडकर पार्क का नाम बदला गया, मायावती आई तो उन्होंने जिलों के नाम बदले, AkhileshYadav ने भी जिलों के नाम बदले, योगी ने फैजाबाद का नाम बदल के अयोध्या कर दिया, इलाहाबाद का नाम बदल के प्रयागराज कर दिया। बहुत सारी चीजें बदलती रही। स्टेशन दीनदयाल उपाध्याय हो गया बनारस का मुगल सराय, बहुत सारी चीजें बदली गई हैं। लेकिन आज भी इस देश में चाहे मुगल कालीन हो चाहे अंग्रेजों के ज़माने की चीजें हो, तमाम मकबरे, स्तूप, ऐसी स्थापत्य कलाएं मौजूद हैं जो बताती हैं कि जो प्राचीन इतिहास है वो उसकी निशानियां हैं, वो कैसा था। अब किसको किसको मिटाया जाएगा, कौन कौन चीजें आगे रहेंगी, ये सियासत अपने हिसाब से तय करती है। इस पर बहुत गंभीरता से परेशान होने की जरूरत नहीं है। भाजपा का हिंदुत्व का अपना एजेंडा है, वो हिंदुओं के धर्म गुरुओं के नाम पर, देवी देवताओं के नाम पर बदलाव कर रहे हैं। वो अपने धार्मिक हिसाब से अयोध्या और प्रयागराज और तमाम स्टेशनों के उन्होंने नाम बदले हैं। तो ये उनके जो समर्थक हैं, उनकी जनता है, उनको खुश करने के लिए बदला है और ये बदलाव होता रहेगा। लेकिन टोपी वाले हमेशा, कांग्रेस में तो लोग सेवा दल भी है, वो सब भी सफेद टोपी लगाते हैं। हर तरह की टोपी का अलग-अलग हिसाब किताब है। लेकिन राजनीतिक दलों से अगर कोई सबसे ज्यादा ब्रजेश जी प्रभावित हुआ तो वसीम रिजवी हुए, जिन्होंने अपना ही नाम बदल के जितेंद्र त्यागी रख लिया।
हम्म।
इससे बड़ा उदाहरण कहीं नहीं मिलेगा कि जिस तरह का बदलाव उन्होंने महसूस किया। वैसे
आपके पास भी एक से एक विरले उदाहरण रहते हैं।
वैसे वैसे इस देश में
कई बार हम लोग सोचते हैं कितना भी पढ़ के आए, लेकिन आप जैसे उदाहरण नहीं होते किसी के पास।
देखिए, ये सच्चाई है, हम लोग भूल जाते हैं, मैं उनको याद दिला देता हूं।
नहीं, ठीक करते हैं आप।
वैसे आज हम सबको मिलजुल कर कुछ चीजों पर बदलाव करने की जरूरत है। जो बेरोजगारी का रंग है, जो महिला उत्पीड़न के रंग है, जो जनता के साथ यातायात और मूलभूत सुविधाओं के रंग हैं, इनको बदलने की जरूरत है, जो तस्वीरें हम देखते हैं। बाकी तो सियासत अपने हिसाब से फेरबदल करती रहेगी, लेकिन ये देखना होगा कि किसका कर्म कैसा है, क्योंकि योग्यता हमेशा कर्म से ही पैदा होती है। कोई व्यक्ति जो भी पैदा होता है वो हमेशा जन्म से शून्य रहा है, है ना।
जी, कंक्लूड करें जी,
तो ये जरूर है कि इंसान अगर करवट लेगा तो उसकी दिशा बदलेगी, और अगर वक्त करवट लेगा तो वो पूरी दशा बदल देगा। तो वक्त करवट पर है। कल कांग्रेस थी, आज भाजपा है। बहुत सारी तस्वीरें रोज बदल रही हैं, बदलती रहेंगी। इन पर बहुत ज़्यादा ऐतराज करने की ज़रूरत नहीं है। आनंद लीजिए और जीवन को आगे प्रगति के पथ पर ले जाइए। हर आदमी सुख चैन की जिंदगी चाहता है, गुंडागर्दी से मुक्ति चाहता है। किसी को कपड़ा पहनने से, गुंडागर्दी से कोई लेना देना नहीं है। चश्मा लगाकर भी लोग गुंडाई करते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में बैठ के भी गुंडाई करते हैं लोग, तो फिर गाड़ियों का भी रंग देखा जाएगा। तो सुनिएगा कि ना अपना नाम ना चेहरा बदल के आया हूँ, अब की बार मैं रास्ता बदल के आया हूँ।
जी
और मुझे खबर है कि दुनिया बदल नहीं सकती, इसीलिए मैं इस बार चश्मा बदल के आया हूँ। और वही सलूक वही भीख चाहता हूँ, मैं वही फकीर हूँ, इस बार कांसा बदल के आया हूँ। और वही असीर हूँ और वही मेरी हकीकत है, मैं इस जहान में पिंजरा बदल के आया हूँ।
बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।